छत्तीसगढ़ राज्य सरकार का केवल इतना ही काम रह गया है कि केंद्र सरकार के ऊपर आरोप लगाना, चाहे वो मंत्री लेवल पर हो या मुख्यमंत्री लेवल पर। लेकिन जिस प्रकार की सरकार की गंभीरता है, हमने देखा है कि जब पूरे राष्ट्र की बैठक प्रधानमंत्री मोदी जी नक्सलवाद को लेकर के ले रहे थे और जब बैठक चल रही थी तब छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बैठक से गायब थे। इतना भी नहीं समझा कि उस बैठक में जाना चाहिए क्योंकि छत्तीसगढ़ नक्सलवाद से जूझ रहा है। लेकिन आज जिस प्रकार से बयानबाजी कांग्रेस के नेता कर रहे हैं कि मंत्री समय नहीं दे रहे हैं, एक एक मंत्री समय देते हैं और समय देकर के बातचीत करते हैं, लेकिन राज्य सरकार को केवल राजनीति करनी है, इसके लिए लगातार आरोप लगाते रहते हैं और आरोप लगाना ही छत्तीसगढ़ सरकार की नियति बन गई है। और ये आरोप लगाने के बजाय बल्कि अपनी जवाबदारी को सुनिश्चित करे, छत्तीसगढ़ के जनता के प्रति जो जवाबदारी है उस काम को करे, तो मुझे लगता है छत्तीसगढ़ का भला होगा। केवल राजनीति करने से छत्तीसगढ़ की जनता भला होने वाले नहीं है। छत्तीसगढ़ में फसल की कटाई जोरों पर चल रही है। खास करके हमारे जो छोटे वर्ग के किसान हैं, किस सरकार के अकर्मण्यता के कारण मंडी में जाकर के साढ़े तेरह सौ, चौदह सौ में धान को बेचने के लिए मजबूर हैं। धान खरीदी की व्यवस्था अभी तक दिखाई नहीं दे रही है। कितना बोरा उपलब्ध है, कितने गठान आया है, कितने आर्डर दिए गए हैं, वास्तविक में इसको सार्वजनिक करने की आवश्यकता है। पिछले वर्ष किसानों के जो बोरा लिए हैं उस बोरे का पैसे भी नहीं मिला है और सरकार की नीयत जो है कि कम से कम धान खरीदे, इससे हमारे छोटे किसानों को ज्यादा नुकसान हो रही है। मैं सरकार से इस विषय में मांग करना चाहता हूं कि जो छोटे किसान आज मंडियों में जाके धान बेच रहे हैं, जब किसान धान खरीदने शुरू करेंगे तो ऐसे किसानों को चिन्हांकित करे और पच्चीस सौ रुपए का लाभ उनको कैसे मिले, ये व्यवस्था सुनिश्चित होना चाहिए। नहीं तो हमारा छोटे किसानों का शोषण होगा, आर्थिक रूप से उनका नुकसान होगा। इसलिए इन किसानों को पच्चीस सौ के जो समर्थन मूल्य है उसकी लाभ मिले, ये सरकार को चिंता करनी चाहिए और सुनिश्चित करनी चाहिए। बेमौसम जो बारिश हुई है उसके कारण में किसान जो फसल काटे हैं वो पानी में डूब गया है, पूरे फसल गिर गई है जमीन पर, बदरंग हो रहे हैं और ऐसे समय में किसानों को एक बड़े नुकसान होने के अंदेशा है।
हम राज्य के सरकार से मांग करते हैं इसकी तत्काल सर्वे किया जाए और सर्वे करने के उपरांत में जो किसानों को क्षति हुई है उसकी भरपाई किसानों को मिलनी चाहिए। इसके लिए तत्काल सरकार कदम उठाए। पिछले बार भी जो फसल की क्षति हुई उसकी राशि आज तक नहीं मिली है और इसमें समझता हूं कि इसमें राजनीति करने के बजाय वास्तविक में यदि किसान के हितैषी सरकार है तो तत्काल सर्वे कराना चाहिए और किसान को उसकी भरपाई करनी चाहिए।